सबसे पहली और बड़ी खबर, जल्द जारी होंगे झारखंड में दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक द्वारा जल्द ही जैक बोर्ड एग्जाम के रिजल्ट घोषित किए जा सकते हैं। झारखंड बोर्ड मैट्रिक और इंटर के परीक्षा परिणामों को लेकर ताज़ा अपडेट है कि दोनों ही कक्षा का रिजल्ट 15 जून 2022 तक आने की संभावना है। बता दें कि बोर्ड ने इस बारे में कोई आधिकारिक सूचना नहीं दी है। मीडिया की खबरों के अनुसार रिजल्ट इस समय तक जारी किए जा सकते हैं। रिजल्ट जारी होने के बाद झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक की आधिकारिक वेबसाइट पर चेक किए जा सकते हैं। बता दें कि झारखंड बोर्ड का रिजल्ट जैक रिजल्ट्स डॉट कॉम पर जारी किए जाने की संभावना है। दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड में 2 जून तक वज्रपात के साथ बारिश की संभावना। झारखंड में 10 जून के आसपास मानसून आ सकता है। जून के जी हाँ, जून माह के पहले सप्ताह से प्री मानसून गतिविधि शुरू हो जाएगी। झारखंड में 2 जून तक हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना है। 29 मई को झारखंड के पूर्वी और मध्य भागों में कहीं-कहीं मेघ गर्जन हो सकता है और वज्रपात के साथ बारिश हो सकती है। इस दौरान हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे हो सकती है। बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिलेगी। फिलहाल झारखंड में लगभग सभी जिलों का अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से नीचे है। मौसम केंद्र के अनुसार 2 जून तक झारखंड के कई इलाकों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होगी। 29 मई को झारखंड के पूर्वी और मध्य भागों में कहीं-कहीं गर्जन और वज्रपात के साथ बारिश हो सकती है। हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे हो सकती है। दोस्तों, बड़ी खबर है, राज्य चुनाव आयोग का बड़ा फैसला, तीन जिलों के छह मतदान केंद्रों पर होगा पुनर्मतदान। झारखंड के पंचायत चुनाव का चौथा चरण खत्म होने के बाद झारखंड में राज्य निर्वाचन आयोग ने तीन जिलों के छह मतदान केंद्रों पर पुनर्मतदान कराने का फैसला लिया है। इनमें पलामू, जामताड़ा के एक एक और पश्चिमी सिंहभूम के चार मतदान केंद्र शामिल हैं। इनमें से एक मतदान केंद्र पर दो तथा अन्य सभी मतदान केंद्रों पर एक एक पद के लिए पुनर्मतदान होगा। आयोग ने पर्यवेक्षकों की रिपोर्ट पर पुनर्मतदान कराने का फैसला लिया है। इन मतदान केंद्रों पर रविवार को सुबह सात बजे से शाम तीन बजे तक पुनर्मतदान होगा। बड़ी खबर है, झारखंड में 2024 तक हर घर में नल से जल पहुंचाने में प्रयास कर रही है सरकार। झारखंड में जल जीवन मिशन के तहत साल 2024 के अंत तक उनसठ लाख तेईस हजार तीन सौ बीस ग्रामीण परिवारों तक नल कनेक्शन उपलब्ध कराना है। इस लक्ष्य को पूरा करने में झारखंड सरकार जुट गई है।
हालांकि इस योजना के तहत 25 मई तक ग्यारह लाख बयासी हजार छः सौ बानबे ग्रामीण परिवारों को नल से जल उपलब्ध करा दिया गया है। झारखंड में जल जीवन मिशन योजना की शुरुआत साल 2019 में की गई। शुरुआती दिनों में अब तक नल से जल पहुंचाने वाली घरों की संख्या में तीन गुना वृद्धि रिकॉर्ड की गई है। ग्रामीण घरों में जल, जी हां, नल से जल आपूर्ति के लिए झारखंड के उनसठ लाख तेईस हजार तीन सौ बीस घरों का लक्ष्य है। सेना में भर्ती होने का बदल जाएगा फॉर्मेट। टूर ऑफ ड्यूटी के तहत युवा चार साल के लिए होंगे सेना में भर्ती। सेना में भर्ती होकर देश की सेवा करने का सपना देख रहे उम्मीदवारों को बड़ी राहत मिल सकती है। दरअसल इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में अब सैनिकों की सभी भर्तियां टूर ऑफ ड्यूटी के तहत करने की योजना बना रही है। मीडिया की खबरों को माने तो इस प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा है और जल्द ही इसकी घोषणा की जा सकती है। टूर ऑफ ड्यूटी के तहत युवाओं को चार साल के लिए सेना में भर्ती होने का मौका भी मिलेगा। टूर ऑफ ड्यूटी यानी अग्निपथ योजना के तहत तीन सेनाओं, थल सेना, नौसेना और वायुसेना में भर्ती की नई प्रणाली में कुछ परिवर्तन करने का भी प्रस्ताव है। खबरों को माने तो टूर ऑफ ड्यूटी के अंतिम प्रारूप पर लंबी चर्चा हुई है और कुछ नए सुझाव प्रस्तावित किए गए हैं। ऐसा माना जा रहा है कि उन्हें स्वीकार किए जाने की संभावना है। बड़ी खबर है, देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के सामने आए दो हज़ार छह सौ पचासी नए मामले। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा शनिवार को साझा किए गए आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों के संक्रमण के कारण 33 मौतों के साथ भारत ने कोरोना वायरस के दो हज़ार छह सौ पचासी नए मामले दर्ज किए। देश में पिछले 24 घंटों में कुल दो हज़ार एक सौ अंठावन डिस्चार्ज हुए। कुल रिकवरी दर लगभग अंठानवे दशमलव तीन पाँच प्रतिशत थी और कुल रिकवरी डेटा चार करोड़ छब्बीस लाख नौ हज़ार तीन सौ पैंतीस तक पहुंच गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार भारत में कोविड नाइन्टीन के कुल सक्रिय मामले बढ़कर सोलह हज़ार तीन सौ आठ हो गए, जबकि कल पंजीकृत सक्रिय मामले पंद्रह हज़ार आठ सौ चौदह थे। 24 घंटे की अवधि में सक्रिय कोविड नाइन्टीन केस लोड में चार सौ चौरानवे मामलों की वृद्धि रिकॉर्ड की गई है। मंत्रालय ने कहा कि सक्रिय मामलों में कुल संक्रमण का शून्य दशमलव शून्य चार प्रतिशत शामिल है। देश में अब मरने वालों की संख्या पाँच लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ बहत्तर जी हाँ पाँच सौ बहत्तर है।
बड़ी खबर है, रेलवे में इक्यानबे हजार पदों पर नहीं होगी भर्ती। इंडियन रेलवे में गैर संरक्षा श्रेणी के इक्यानबे हजार पदों पर भविष्य में कभी भर्तियां नहीं की जाएंगी। सरकार ने इनको गैर ज़रूरी मानते हुए ख़त्म कर दिया है। इसको लेकर रेलवे बोर्ड ने सभी सत्रह जोनल रेलवे गैर संरक्षणा जी हाँ संरक्षा श्रेणी के 50 प्रतिशत पदों को ख़त्म करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। इसमें रेलवे की उत्पादन इकाइयों, पहिया इंजन कारखाने व कोच फैक्ट्रियां भी शामिल हैं। गैर संरक्षा श्रेणी में कुल चार लाख बावन हज़ार आठ सौ पच्चीस हैं। इसमें इक्यानबे हज़ार छः सौ उनचास पद रिक्त पड़े हैं। इंडियन रेलवे बोर्ड के 20 मई 2022 को जारी दिशा निर्देश में उल्लेख है कि गैर संरक्षा श्रेणी के 50 फीसदी पदों को तत्काल खत्म करने का फैसला हुआ था। निर्देश में कहा गया है कि सभी जोनल रेलवे व रेल उत्पादन इकाइयाँ 31 मई तक 50 प्रतिशत पद खत्म कर अनुपालन रिपोर्ट बोर्ड को भेजें। भारत बनेगा दुनिया का ड्रोन हब। आम आदमी की ज़िंदगी में ड्रोन के उपयोग को बढ़ाने के लिए भारत सरकार पिछले कुछ सालों से अपने ड्रोन पॉलिसी में नरमी ला रही है। अब ड्रोन टेक्नोलॉजी का संबंध केवल डिफेंस सेक्टर से ही नहीं है, बल्कि आम आदमी के जनजीवन में इसका दखल बढ़ता जा रहा है। एग्रीकल्चर, हेल्थ केयर, टूरिज्म और दूसरे क्षेत्र में ड्रोन के लिए व्यापक संभावनाएं हैं, जिसको देखते हुए ड्रोन बनाने वाली कंपनियों में भारी एक्शन देखने को मिल रहा है। अडानी इंटरप्राइजेज ने ड्रोन टेक्नोलॉजी में व्यापक संभावनाओं जी हाँ संभावनाएं देखते हुए जनरल एरोनॉटिक्स प्राइवेट लिमिटेड में 50 फीसदी हिस्सेदारी के लिए करार कर दिया है। बता दें कि जनरल एरोनॉटिक्स फसलों की सुरक्षा के लिए कॉमर्शियल ड्रोन आधारित सेवाएं उपलब्ध कराती हैं। केरल में आज दस्तक दे सकता है मानसून। mosam vibhag ने मानसून को लेकर अच्छी खबर दी है। mosam vibhag की माने तो छः दिन रुकने के बाद दक्षिण पश्चिम मानसून दक्षिणी श्रीलंका को कवर करते हुए केरल की ओर बढ़ना शुरू कर दिया है। ऐसे में अगले दो दिनों तक केरल व लक्षद्वीप में भारी बारिश हो सकती है। mosam vibhag ने कहा था कि इस बार मानसून एक जून की बजाय 27 मई को ही केरल में दस्तक दे देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। mosam vibhag ने जारी बयान में कहा कि केरल में मानसून के आगमन के अनुकूल स्थितियां बनी हुई हैं और दो तीन दिनों के अंदर मानसून वहां दस्तक दे सकता है। इसका मतलब ये हुआ है कि अब 29-30 मई को मानसून आ सकता है। केरल में मानसून के पहुंचने की सामान्य तिथि वैसे एक जून है, इसलिए 27 मई को मानसून के दस्तक नहीं देने के बावजूद इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। विभाग ने कहा कि मानसून दक्षिण अरब सागर, मालदीव, लक्षद्वीप के आसपास के इलाकों में एक्टिव है। साथ ही इसे आगे बढ़ने के लिए अनुकूल परिस्थितियां बनी हुई हैं। बता दें कि केरल में मानसून की दस्तक के बाद यह धीरे धीरे आगे बढ़ता है और 27 जून तक दिल्ली पहुंचता है।
बड़ी खबर है, ई कॉमर्स वेबसाइटों पर लगेगी लगाम, फर्जी रिव्यू पर होगी कार्रवाई। केंद्र सरकार ई कॉमर्स वेबसाइटों पर नकली समीक्षाओं पर रोक लगाने के लिए एक रूपरेखा विकसित करेगा। उपभोक्ता मामला विभाग भारत में ई कॉमर्स संस्थाओं द्वारा अपनाए जा रहे मौजूदा तंत्र और विश्व स्तर पर उपलब्ध सर्वोत्तम प्रथाओं का अध्ययन करने के बाद इन रूपरेखाओं को विकसित करेगा। डीओसीए ने भारतीय विज्ञापन मानक परिषद के साथ विभिन्न हितधारकों जैसे ई कॉमर्स संस्थाओं, उपभोक्ता मंचों, कानून विश्वविद्यालयों, वकीलों, F I C C I I जी हाँ सी आई आई उपभोक्ता अधिकार कार्यकर्ताओं और अन्य के साथ एक बैठक में परिमाण और रोड मैप पर चर्चा की। चूँकि ई कॉमर्स में उत्पादन को भौतिक रूप से देखने या जांचने के किसी भी अवसर के बिना एक आभासी खरीदारी अनुभव शामिल है, इसलिए उपभोक्ता उन यूजर्स की राय और अनुभव दे, अनुभव देखने के लिए ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर पोस्ट की गई समीक्षाओं पर बहुत अधिक भरोसा करते हैं जिन्होंने पहले ही अच्छी या सेवा खरीदी है। बड़ी खबर है, मंकी पॉक्स वायरस की जद में आए दुनिया के 20 देश। दुनिया अभी कोरोना वायरस के प्रकोप से जद्दोजहद के बीच एक नया वायरस लोगों को बीमार करने आ गया है। दुनिया के कई लोगों, जी हाँ कई देशों में मंकी पॉक्स वायरस से खलबली मची हुई है, क्योंकि ये वायरस अब तेज़ी से पांव पसार रहा है। मंकी पॉक्स एक पुराना वायरस है, लेकिन कुछ दिनों पहले इसका मामला, इसका पहला मामला मिलने के बाद ये दुनिया में तेज़ी से फैल रहा है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की अगर माने तो ये दुनिया के 20 देशों में फैल चुका है और 200 लोगों को अपनी चपेट में ले चुका है। इनमें से 106 मामले ऐसे हैं जो संदिग्ध हैं। इन सभी चीज़ों के बीच भारत में, जी हाँ, इन सभी चीज़ों के बीच राहत भरी खबर यह है कि भारत में इस वायरस का कोई मामला नहीं है और पूरी सतर्कता बरती जा रही है।